हलो गाईस, असलम्म वालेकूँ, आज में शेयर करने वाले हूँ आपके साथ चिकन बिर्यानी जो की बहुत ही टेस्टी बनकर तयार होती है ये देखिया, आप देख सकते हैं कलर और कितने खिले-खिले चावल है चले आईए शुरू करते हैं, यहां मैंने देख किलो गेलेक्सी वाले चावल ले लिया है जिसको हमने एक घंटे पहले वाश करके बिगो कर रख दिया है यहां पर दो बड़े चमच हमने तेल लिया है और तीन मीडियम साइस के प्यास कट करके डाल दिया है इसको अच्छे से गोल्डन फ्राई कर लेना है फिर उसको हमें निकाल लेना है उसके बाद यहां हमने कुछ गरम मसाले ले लिये हैं गरम मसाले अब हम प्यास को निकाल लिया है प्यास को निकालने के बाद इसमें हम गरम मसाले एड कर देंगे फिर इनको अच्छे से fry करना है उसके बाद हमें चिकन जो हमने देड कलो लिया था वाशude करके अच्छे से सारा एड कर देना है ये देखिए अब इसको चला लेना है ताकि इसका कलर वाइट ना हो जाये चिकन का कलर वाइट हो चुका है इसमें हमने दो चम्मच लस्सन और दो चम्मच अध्रक का पेस्ट डाल कर अच्छे से भून लिया है फिर हमने यहां पर तीन बड़े टिमाटर और 10-12 हरी मिर्चे रफली चौप करके डाल दी है और एक कब दही भी इसमें अड़ कर दिया है अब इसको अच्छे से चला लेना है ताकि यह अपना ओइल रिमूफ कर दे यहां हमने एक चमच नमक ले लिया है, एक चमच लाल मिर्च और आदा चमच गरम मसाला, आदा चमच चाट मसाला एड़ कर दिया है, अच्छे से इसको चला लेना है उसके बाद यहाँ पर हमने चावल एड़ किया है जो कि अच्छे से भीग गए थे यह देखिए यहाँ पर सारे चावल हमें डाल लेना है फिर उसके बाद मैंने यहाँ पर देड़ किलो चावल और देड़ किलो चिकन लिया है तो कम से कम यहाँ पर में तीन ग्लास पानी लिया है कैवडा वोटर और इसमें थोड़ा सा पानी मिला कर कलर मिला लिया है यह हमने बिर्यानी खोल कर देखी अभी पानी है थोड़ी दिर बाद चेक करी यह पानी खुशक हो चुका था अब यहां बर हम अपना फूट कर डालेंगे यह देखिए अब उपर से बुनी हुई प्यास और एक चमबच गरम मसाला यहां हमने देशी की ले लिया है तूटेवल इस्पून उसमें दो हरी लाइची ले लिया है इसमें इसकी खुश्बू बहुत अच्छी जाती है बिर्यानी में बहुत ही अच्छी खुश्बू निक अच्छी लगती है तो लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें बैल आइकन का बटन दवाना ना बूलें अल्ला हाफीज